नमस्कार दोस्तो आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में दोस्तो हमारी हमेशा से यही कोशिस रहती है कि हम आपको सही वो सटीक जनकारी दें जिसका आप उपयोग कर अपने स्वास्त को यानि अपने सेहत को स्वस्त रख सकें दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें और आज का वीडियो तो बहुत ही खास है आप के लिए तो आज के वीडियो पे आप बने रहिएगा और यह वीडियो आप सुरू से आखरी तक जरूर देखिएगा दोस्तो आज हम अनानास फल के बारे में बात करने वाले हैं अनानास ऐसा फल है जो खाने में जितना स्वादिष्ट होता है उसके फाइदे भी उतने ही होते हैं आप अनानास का जूस पीएं या उसे खाएं या हर तरह से आपके सरीर को फाइदा पहुँचाता है इस फल में पौश्टिक तत्तों की भरमार होती है खाने में रसीला और सेहत से भरपूर अनानास अपने आप में गुडों का खजाना होता है अगर आप चाहते हैं कि आपकी हड़ियां लंबे समय तक मजबूत रहें तो अपने खानबान में अनानास जरूर सामिल करें क्योंकि इसमें मैगनीज होता है जो हड़ियों को मजबूत करने में हमारी बहुत ही मदद करता है यह हमारे हिर्दे को भी स्वस्त रखने में हमारी मदद करता है क्योंकि इसमें एंटी आक्सिडेंट होते हैं जो कोलेश्टराल के अस्तर को संतूलित रखने में मदद करते हैं जिससे कई तरह की दिल संबंधी बीमारियां दूर हो जाती हैं अननास आपके मुग के स्वास्त को भी बनाए रखने में मदद करता है क्योंकि इसमें विटामिन C पाया जाता है जो दातों में होने वाली प्लाग की समस्या को रोकने में भी मदद करता है इसके अलावा दोस्तों अननास में कई तरह के मसूडों की समस्याएं भी दूर हो जाती है अननास में ब्रोमेलीन होता है जो दातों की चमक और दातों की सफेदी बरकरार रखने में मदद करता है इसके अलावा दोस्तो अननास हमारे वजन को भी कम करने में हमारी मदद करता है क्योंकि अननास का सेवन करने से हमें जल्दी भूक नहीं लगती है और हमारा पेट भरा भरा सा लगता है ऐसे में हमें वजन घटाने में और पेट की चर्बी कम करने में बहुत ही आसानी होती है रोग प्रतिरोधक छमता बढ़ाने यानि एमिनिटी सिस्टम को बढ़ाने जी हाँ दोस्तों आजकल जो कोरोना वारस है जिनकी एमिनिटी सिस्टम कमजोर है उन्हें जल्दी ही यह ग्रसित कर दे रहा है तो अननास का सेवन करने से यह हमारी एमिनिटी सिस्टम को भी काफी ह तक बढ़ाता है जिससे हमें रोगों से लड़ने में बहुत ही सहायता मिलती है इसमें विटामिन C होने की वज़े से यह हमारे रोग प्रतिरुदक छमता को बढ़ा कर जुकाम के साथ-साथ अन्न कई बीमारियों को भी दूर करने में हमारी बहुत सारी मदद करता है अनानास का सेवन हमें कैंसर से भी बचाता है जिहां दोस्तो इसमें एंटी ऑक्सिडेंट और ब्रोमेलिन गुड होते हैं जो मुक्त कड़ों से लड़ने में मदद करते हैं और हमारी कोशिकाओं की छती को रोपते हैं और कई प्रकार के कैंसर से भी हमें बचाते हैं अनानास में अपना पाचन तंत्र ठीक रखना है तो आप अपने भोजन में अननास को जरूर सामिल करें क्योंकि अननास में विटामिन C और ब्रोमेलीन पाया जाता है साथ हिसमें फाइबर भी भरपूर मात्रा में होता है जो आपके पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है दोस्तों उन लोगों को अननास का सेवन जरूर करना चाहिए जिने उच्छ रक्तचाप की समस्या है क्योंकि इसमें मौझूद पोटेसियम की उच्छ मात्रा और सोडियम की कम मात्रा रक्तचाप अस्तर को सामान रखने में बहुत मदद करता है इसलिए उन्हें अननास का इनके जी मिचलाने की समस्या को बिलकुल ही दूर कर देता है मैक्यूलर डी जनरेशन दोस्तो यह एक ऐसी समस्या है जिसमें आखों की रोशनी धीरे-धीरे कम होने लगती है लेकिन अननास में बीटा कैरोटीन मौजूद होता है जो इस समस्या को दूर करने में भी बहुत मदद करता है इसलिए आपको नियमित रूप से अननास का सेवन करना चाहिए दोस्तो ये तो थे अननास के धेर सारे फायदे लेकिन अननास के कुछ नुकसान भी है आए हम उसको भी जान लेते हैं अननास में Bromelin पाया जाता है जो शरीर में जाकर प्रोटीन में बदल जाता है और कई बार कुछ लोगों को इस से खुजली की भी समस्या हो जाती है इसके अलावा अननास खाने से कुछ लोगों के होट सूच जाते हैं या किसी की जीब भी कटने लगती है वहीं प्रेगनेंसी के दोरान अगर अननास का बहुत ज्यादा मात्रा में सेवन कर लिया जाए तो इससे गर्भपात का भी खत्रा बना रहता है अननास का सेवन बलड सुगर के अस्तर को भी बढ़ा सकता है इसलिए डाइबिटीज के मरीजों को यह सला दी जाती है कि इसका सेवन करने से आप परहेज करें या बहुत ही कम मात्रा में इसका सेवन करें देखा दोस्तों आप लोगोंने अननास का सेवन करना हमारे लिए कितना फाइदेमंद है बस जरूरत है हमें थोड़ी सावधानी की क्योंकि हमें इसका अत्यधिक सेवन नहीं करना है बस एक संतूलित मात्रा में ही सेवन करना है वैसे तो कोई भी चीज़ अगर आप उसका अतधिक सेवन करेंगे तो आपको वह हानी जरूर पहुंचाएगी इसलिए एक नियमित और संतूलित मात्रा में इसका सेवन करिए यह आपको कभी भी हानी नहीं पहुंचाएगी दोस्तो कैसा लगा आज का वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में जरूर सेयर करें मिलते हैं फिर अगली वीडियो में एक ऐसी ही नई जानकारी के साथ तब तक आप सभी लोग स्वस्त रहिए मस्त रहिए धन्यवाद